हेलो अर्यवन कैसे हैं आप सब लोग वेलकम इंटी पॉंट जेके में शोईब गाइस मैं आपको बता दू जेके सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर ले ताकि हमारे एंट से जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो आती है उसको नोटिफिकेशन आपको मिल जाए ठीक है त आपका टैपिंग्स देखने को मिलेगा तो इसी तरह फेज में आपका टैप टेस्ट होगा उसके बाद आप यहां पर देख सकते वैरिस नोटिविकेशन नंबर चारफ डुपर्में यहां पर नीचे में चिन किया मैं भी आपको प्ता हूंगा उसके बाद काड्रे आप सो ते डिविजन जम्बू की यहाँ पे आपकी विकैंसी रहेंगी यहाँ नोटिफिकेशन चारफ दोजार इकीस में दिका उदंपूर यहाँ पे कैडरी रहेगा रुजोरी पूच इसी तरह जिस इस आइट नंबर के लिए आपने फॉर्म फिल कर रखा है उसमें जितनी भी व प्रोटेक्शन एंड फॉर्मस वेलफेर ठीक है इसी तरह दोफ दोज़र बाइस भी आपका नोटिफिकेशन नंबर है ठीक है डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे आइटन नंबर से जिन भी आइटन नंबर से आपने फॉर्म फिल कर रखा हुआ है ठीक है आपको पता ही है उसके बाद यहाँ पे डीफरेंट रीट कर सकते है इसी तरह दोफ दोजरवईस ऐह है उसके बाद नोटिफिकेशन कि डिफ्यनर डिफरेबर्टमेंट यहाँ की रख़एगा आपका यह डिपार्न ठीक है इसी तरह यहाँ यहाँ गार्पर घिपेस्टेंच़्र रिख सकत उसके बाद बात करें यहां पे next notification की तो आप यहां पे रीड कर सकते हो इसी तरह यह जो आपका 14 जोज़रपाइस है यहां पे different departments है जिस जैसे आप यहां पे देख रहे हैं चार दोज़रपाइस चार बज़े से आपको जेके सिस्पी की official website पे देखने को मिल जाएंगे ठीक है और पंद्रा चार दोज़रपाइस से जो है अपने डाइपिंग निसकने करने जा रही है admin card पे आपको जो है name address of examinations enter examination date and time for the candidate देखने को मिल जाएगा ठीक है उसके बाद यहां पे mention की है admin card issued only for those candidates ठीक है उनी candidates के लिए जो है यह admin card issue हुआ है जिन candidates का जो है exam जो 34-24 तक होना है यानि के phase first में होना है उसके बाद इसके बाद यहां पर लिखा हुआ है जो है आपको अपने admin card को साथ लाने इसके बिन आपको एंटरी नहीं मिलेगी आपके वैंडियों में उसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं help next number यहां पर mention की है इन नंबर पर आप जो है को difficulty आती है admit card को download करते है वकत ठीक है और यह जो आपका help next portal यह एक्टिव कर दिया जाएगा नाउचा 2024 से ठीक है till the completion of typing test जब तक जो है आपका typing test complete नहीं हो जाता तब तक जो है आपको यहां पर यहां पर यह एक्टिव मिलेगा यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर देख जाता है ठीक है admit card के लेटी कुछ भी तो आप यहां पर देख सकते हैं उसके बाद यहां पर step wise प्रोसेशन किया किस तरहां से आप अपने admit card को download कर सकते होता है जैसा यहां पर लिखा हूँ है to download e-admit card first visit ठीक है सबसे पहले आपको visit करना यहां पर उसके बाद आपने e-admit card पर जाना इस तरह से जो है आप उसको PDF फॉर्म में save कर सकते है ठीक है उसके बाद इसके बाद यहां पर mention किया candidate who failed to appear in the test on the schedule date shall not be allowed to appear in the test for the mention notification and subsequent date shall be disqualified by any further consideration यहां आपको पता है यह उसके बाद यहां पर देख लिए no supplementary type test of the candidate candidates who happen to who happen to miss the type test schedule here in shall be conducted by the board on any ground whatever किसी भी तरह का आपका subliberty type test नहीं होगा अगर आप मिस करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर mention किया होगा है कि आपका जो है किसी भी ground पर उसके बाद आपका वापी से type test नहीं लिए जाएगा उसके बाद यहां पर 15 में mention किया only those candidates who achieve in accuracy of the typing 90% and the typing speed of minimum 35 words per minute shall be considered qualify for stage second आपको पता यहां पर stage first है यहां पर criteria बताया कि किस criteria पर आप यह क्वालिफाई कर जाओगे तो qualify यहां पर बताया होगा है कि अगर आपको accuracy आती है 90% यह से ज्यादा की तो उसके बाद आपकी जो speed 35 words यह 35 words से ज्यादा की आती है तो आप qualify कर जाओगे उसके बाद यहां पर mention कि है 16 पर the candidate who fails to appear in the type test on the given date shall forfeit the right of shell forfeit is right of consideration तो यहां आपको जो है वो अपने schedule पर चले जा रहा है ताकि आपका candidates cancel ना हो उसके बाद guys typing के regarding किसी भी तरह की query आप मुझे पूछेंगे ठीक है तो बाकी मेरे answer जितनी important videos थी वो मैंने आपको provide करी है बाकी फिर भी मुझे लगा ठीक है कुछ वीडियोस आपको provide करनी है तो कोई issue नहीं 15 से पहले पहले मैं आपको provide कर दूँगा ठीक है कुछ important videos है ठीक है तो बाकी किसी भी तरह का कोई भी आपको doubt है कुछ भी है तो आप मुझे इसी वीडियो को नेचे के comment करेंगे मैं आपको answer करूँगा बाकी इस वीडियो में इतना ही आप सबको inform करना था अच्छे से practice करें आप सब achieve कर सकते हो ठीक है अच्छी speed औ